नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए operator I D के लिए कैसे अप्लाई करें। अगर जो है आप आयुष्मान कार्ड बनाने का काम करना चाहते हैं तो आप operator I D के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, क्योंकि एक बार फिर से जो है operator I D जो है मिलना शुरू हो चुका है, जिसमें कि आप जो है किसी का भी पाँच लाख वाला आयुष्मान कार्ड जो है बना सकते हो, जिसके माध्यम से व्यक्ति जो है किसी भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल या फिर जो भी लिस्टेड प्राइवेट हॉस्पिटल है वहां पर जाके जो है पाँच लाख तक का जो है मुफ्त इलाज करवा सकते हैं। तो इस operator I D के लिए कैसे अप्लाई करना है, operator I D कैसे मिलेगी, इन सभी चीज़ों के बारे में आपको डिटेल में बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन या फिर कंप्यूटर में गूगल खोलना है। सर्च बार में आपको टाइप करना है बेनिफिशियरी एन एच ए, ठीक इस प्रकार से आप लिखेंगे बेनिफिशियरी एन एच ए, उसके बाद में सर्च करा देना है। ठीक जैसे आप सर्च कराते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज खुल के आएगा और यहाँ पे जो फर्स्ट लिंक दिया है नेशनल हेल्थ अथॉरिटी करके लिखा है, नीचे वेबसाइट का लिंक दिया है beneficiary dot N H A dot G O V dot in. तो आपको क्या करना है, फर्स्ट वाले लिंक के ही ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ठीक ठीक जिसके बाद में देख सकते हैं पोर्टल जो है खुल के आ चुका है। यहाँ पे लिखा है अब आयुष्मान कार्ड बनाना हुआ और भी आसान। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं पाँच लाख तक मुफ्त इलाज। तो यहाँ पे अभी देख सकते हैं बेनिफिशियरी के ऊपर सेलेक्टेड है, लेकिन आपको क्या करना है, यहाँ से टिक मार्क को इसे हटाना है, यहाँ पे आपको ऑपरेटर के ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक सबसे पहले अगर आप जो है यहाँ पे operator I D के लिए रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो, अप्लाई करना चाहते हो, तो आपको नीचे साइन अप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ठीक जिसके बाद में यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डाल देना है। ठीक तो मैं आधार नंबर डाल देता हूँ और डालने के बाद में आधार नंबर डाल देना है। डालने के बाद में वैलिडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ठीक उसके बाद में नीचे ई के वाई सी मोड के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे जो है आप जो है ऑथेंटिकेशन किससे करना चाहेंगे, आधार से करना चाहेंगे या फिर फिंगरप्रिंट अगर डिवाइस है तो उससे भी कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे जो सबसे बेस्ट ऑप्शन है आधार ओ टी पी है, तो आधार ओ टी पी के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे कंसेंट में यहाँ पे चेकबॉक्स पे टिक मार्क लगाना है, अलाउ के ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक जिसके बाद में जो भी आपके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर एक छह अंक की ओ टी पी चली जाएगी, उस ओ टी पी को इस वाले बॉक्स में डाल देना है। ओ टी पी डालने के बाद में नीचे सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है, जिसके बाद में जो आधार कार्ड से डिटेल है आपकी यहाँ पे फेच हो जाएगी। अब यहाँ पे देख सकते हैं पर्सनल इन्फॉर्मेशन में यहाँ पे आपका नाम, जेंडर, एज सारा कुछ यहाँ पे आ चुका है। जिसके बाद में आपका आधार कार्ड एड्रेस है वो भी आ चुका है और यहाँ पे करेंट एड्रेस अगर आपका सेम है, जो आपके आधार कार्ड में एड्रेस है और वही आपका करेंट भी एड्रेस है। करेंट एड्रेस का मतलब जहाँ पर आप मौके पर रह रहे हैं वही एड्रेस है, सेम है आधार वाला, तो आपको इसके ऊपर टिक मार्क लगाएंगे। नीचे का एड्रेस अपने आप ही यहाँ पे फिल हो जाएगा। अगर आपका करेंट एड्रेस दूसरा है तो आप उसे फिल भी कर सकते हो। ठीक उसके बाद में सिंपल सा यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी डाल देना है और यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल देना है। तो मैं ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ईमेल आईडी डाल दिया और मोबाइल नंबर भी डाल दिया। ठीक लेकिन क्या करना है कि आपको ईमेल आईडी को और मोबाइल नंबर दोनों को वेरीफाई करना होगा। तो सबसे पहले हम ईमेल के सामने वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। ठीक जिसके बाद में आपको क्या करना होगा कि एक लिंक आपकी ईमेल आईडी पे जो है एक लिंक चला जाएगा, उस लिंक को आपको जो है क्लिक करके वेरीफाई करना होगा। तो मैं एक बार रिफ्रेश करता हूँ, ठीक ठीक। तो जैसे मैंने रिफ्रेश किया यहाँ पे देख सकते हैं आ गया please click here the below link to verify your registration, ठीक। तो मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो इस प्रकार से एक ईमेल आईडी पे लिंक आएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका जो यानी कि ईमेल आईडी वेरीफाई हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है congratulation your account has been verified, please continue with the sign in up यानी साइनिंग अप प्रोसेस, ठीक। तो यहाँ से हम इसे क्लोज कर देते हैं। बस इतना काम आपको ईमेल आईडी पे जाके करना है। उसके बाद में आपको क्या करना होगा, मोबाइल नंबर को भी आपको वेरीफाई करना होगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, वेरीफाई के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद में आपके मोबाइल नंबर पर भी जो है एक ओ टी पी चला जाएगा, उस ओ टी पी को आपको क्या करना है, यहाँ पे डाल देना है। तो मैं उस ओ टी पी को यहाँ पे डाल देता हूँ और डालने के बाद में आपको क्या करना है, इसे भी जो है वेरीफाई कर देना है, ठीक। तो यहाँ पे देख सकते हैं वेरीफाई हो गया। उसके बाद में नीचे अब ऐड रोल डिटेल में यहाँ पे आपको थोड़ा ध्यान समझना है। यहाँ पे पेरेंट एंटिटी में आप जिस भी स्टेट से हो अपने स्टेट के अकॉर्डिंग यहाँ पे कंपनी का नाम सेलेक्ट करोगे। जैसे यहाँ पे कई सारे ऑप्शन दिए गए, होनेस्ट डील दिया गया है, मेडी असिस्ट असिस्ट करके दिया है, एन एच एजेंसी करके दिया है। तो आप किसके थ्रू जो है लेना चाहते हो, किस कंपनी के थ्रू जो है लेना चाहते हो, आप उसे सेलेक्ट करोगे। तो यहाँ पे हम जो है सेलेक्ट करते हैं S H A U P, ठीक, क्योंकि हम उत्तर प्रदेश से हैं। आप अपने अकॉर्डिंग जो है जो भी आप यानी कि आपके यहाँ जो भी एजेंसियाँ हैं आप उसके अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे सेलेक्ट करोगे। तो ठीक, यहाँ पे हम सेलेक्ट करते हैं S H A U P, ठीक। उसके बाद में यहाँ पे एंटिटी टाइप के ऊपर जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको कई ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कार्ड क्रिएशन एजेंसी लेना चाहते हो या यानी कार्ड बनाने की एजेंसी, कार्ड प्रोसेसिंग एजेंसी है, डी I you दिया है, डिवीजन दिया है, ग्लोबल दिया है। तो यहाँ पे हम कार्ड बनाने के लेना चाहते हैं तो यहाँ पे कार्ड क्रिएशन एजेंसी के ऊपर क्लिक करते हैं, ठीक। उसके बाद में एंटिटी नेम के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सी एस सी का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक। तो जैसे आप सी एस सी से लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे सी एस सी के ऊपर क्लिक कर देंगे, ठीक। उसके बाद में आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि पेरेंट एंटिटी में आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करिएगा। उसके बाद में यूजर रोल के ऊपर क्लिक करिएगा, यहाँ पे एडमिन दिया है, एजेंसी ऑपरेटर दिया है, ऑपरेटर बी I S दिया है। तो यहाँ पे हम एजेंसी ऑपरेटर के ऊपर क्लिक करते हैं क्योंकि ऑपरेटर आईडी लेना है। उसके बाद में एप्लीकेशन में यहाँ पे आपको बी I S select कर लेना है। उसके बाद में ऐड के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक। जिसके बाद में यहाँ पे आपकी डिटेल है, यहाँ पे देख सकते हैं ऐड हो चुकी है। किसी प्रकार की कोई त्रुटि लगती है तो यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन है एक्शन के नीचे, इसके ऊपर क्लिक करके आप दोबारा से ऐड कर सकते हो। उसके बाद में यूजर क्रेडेंशियल में आपको अपना यूजर नेम और पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट करना है। तो यहाँ पे नाम और नंबर मिला के जो है आप एक यूजर नेम बना लीजिए और पासवर्ड यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग जो भी बनाना चाहते हो बना लीजिए। तो मैं यहाँ पे जो है एक यूजर नेम पहले बना लेता हूँ, ठीक। तो यूजर नेम मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ अपने अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यूजर नेम डाल दिया, पासवर्ड यहाँ पे बना लिया, कंफर्म पासवर्ड में वही पासवर्ड दोबारा डाल देना है। पासवर्ड में आप जो है जैसे लेटर, उसके बाद में कोई स्पेशल कैरेक्टर या फिर जो है नंबर डाल के आप बना सकते हो, ठीक। उसके बाद में नीचे में सबमिट का जो ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना, ठीक। यहाँ पे देख सकते हैं अकाउंट क्रिएटेड हो चुका है, your account has been created. और उसके बाद में यहाँ पे देख सकते हैं हाउएवर Roles has been sent for approval. ठीक, तो ये जो है आपका अकाउंट क्रिएट हो चुका है और जिस भी एजेंसी या फिर जिस भी कंपनी के थ्रू आपने लिया है उसके पास ये अप्रूवल के लिए जो है भेज दिया गया है। तो उसके बाद में आपको वेट करना होगा कि आपका जो है अकाउंट अप्रूव हो जाए। उसके बाद में दोबारा से आपको इस पेज पे आना है और यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जिस मोबाइल नंबर से आपने रजिस्टर्ड किया उस मोबाइल नंबर को आपको यहाँ पे डालना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद में यहाँ पे जो है आपको वेरीफाई वाले ऑप्शन पहले क्लिक करना है। उसके बाद में आपके उसी मोबाइल नंबर पर ओ टी पी चला जाएगा। ठीक, छह अंक की ओ टी पी को आपको यहाँ पे क्या करना है, डाल देना है। डालने के बाद में मैं पहले ओ टी पी को डाल देता हूँ। डालने के बाद में नीचे जो कैप्चा कोड दिया है उस कैप्चा कोड को डालेंगे। ठीक, कैप्चा कोड डालने के बाद में आपको नीचे लॉगिन का ऑप्शन मिलता है, सिंपल सा लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप इस पोर्टल पर जो है लॉगिन हो जाएंगे। ठीक, जिसके बाद में आप किसी का भी जो है नया कार्ड बना सकते हैं, उसकी के वाई सी कर सकते हैं। ठीक, और उसका कार्ड अगर बन जाता है उसके बाद में उसे डाउनलोड करके दे भी सकते हैं, सारा कुछ। अगर किसी का नाम जोड़ना चाहते हैं यानी कि आयुष्मान भारत वाली लिस्ट में, तो उसका नाम भी जोड़ सकते हैं, सारा कुछ काम कर सकते हैं। लेकिन अभी देख सकते हैं अभी जो ये मेरी एजेंसी यानी कि एजेंसी operator id है अभी पेंडिंग में है, यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है पेंडिंग, और जैसे अप्रूव हो जाता है उसके बाद में सारा काम आप जो है कर सकते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।